जैहिन सात्यों स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार आरश इस्टेडिट ट्रिक परिवार में और जैसा कि आप थमनेल में देख रहे हो और आप सभी को पता है कि अपनी राम सिंग यादव की पुस्त के पूरे 50 पेपर कंपलिट होने के पस चाथ हम लेकर आये थ उसके बाद में हम परिवेश किये थे जीके में और जीके के हमने इतियास के जितने भी परशन बन रहे थे उन्हें भी कंपलिट कर लिया अब आगे किसकी तेयारी है आगे तेयारी है आपके भुगोल, समीदान और अर्थियोस्ता से सम्बंदी जितने भी परशन बन रहे ह वो सभी आज के वीडियो में हम कंप्लिट करेंगे और उनसे सम्मन्दी जो भी मयतोपूर्ण तत्य है जो आपकी परिक्षा में आने के योग्य हैं तो उनकी भी हम चर्चा करने वाले हैं तो चलते हैं शुरुआत करते हैं शुरुआत से पहले ये दिया आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए नोटिपिकेशन बेल को भी ओन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल के अपडेट आप तक समय पर पांसती रहे आप बोलोगे ये स्क्रोल क्यों हो रहा तो स्क्रोल इसलिए क्योंकि ये इतियास के परसन है और ये सबी हम कंप्लिट कर चुके हैं आप सबी ने देखा है तो अब हम आने वाले हैं ये इतियास के थे इतने अब भुगोल के परसनों की और बढ़ते हैं भुगोल का पहला और आपकी पुस्तका 199 में वा क्यूशन 118 में क्यूशन आपके इतियास से समंदीते यह क्यूशन है कि सौर मुंडल का दूसरा सबसे बड़ा गरह कौन सा है तो सौर मुंडल के सबसे बड़ा गरह की बात करे तो वो ब्रस्पति है परंतु परसन में तो पूचा दूसरा सबसे बड़ा गरह तो वो कौन सा होगा वो होगा आपका सनी होगा और इसके अलावा एक मातर वले युक्त गरह की बात करें तो वो भी कौन सा होगा सनी होगा नेक्स्ट क्यूशन वर्स का छोटा दिन होता है अर तार इशे हम यह भी कहा सकते है उत्री गॉलार्ड का सबसे चोटा दिन क्योंकि हमारा भारत किस गॉलार्ड में आता है उत्री गॉलार्ड में आता है तो उत्री गॉलार्ड का सबसे चोटा दिन या वर्ष का सबसे चोटा दिन दक्षिन गॉलार्ड का सबसे चोटा दिन परत्वी की तिर्जिया लग बग कितनी होती है तो लग बग होती है आपके 6,321 किलोमेटर कोई कनफरम नहीं यह लग बग दिया गया आपके परसंद में भी और यह लग बग ही है अलग लग किताबों में अलग अंकड़े आएंगे आपके सामने ओप्शन नमबर C राइट ह परत्वी की जुड़वा बैन भी कहते है क्योंकि इसका आकार और दर्वेमान क्या होता परत्वी के समान होता है ओप्शन नमबर A राइट होगा यहां पर इसके अलग शुकर गरह आपके सबसे गरम गरह भी है बुद्ध सूरिय के सबसे नज़दी गरह की बात करें तो व वह स्रमंडल का सब्से छोटा हूपगरह भी है नेक्स या लोक्यूов सन भी पूछ लिए सौरमंडल का सब्सेट चोटा उपगरह कौन सा अभी अभी हम बात कर्चूके है डीमॉस है और सड़्न नमबर चंद्रमा पर्थवी पर कितने दिनों में चक्र पूर्ण करता है। चंद्रमा को पर्थवी पर एक चक्र पूर्ण करने में 28 दिन लगते हैं। ओप्शन नमबर A राइट होगा यहां पे। वर्ष का लंबा दिन कौन सा होता यह पूछ लिया और यह हम चर्चा कर चुके पहले क्यूशन में कि वर्ष का सबचे छोटा दिन 22 दिन 21 जून होता। 21 सिटंबर और 23 मार्च को क्या होता इन दिनों में आपके रात और दिन बराबर होते हैं। नेक्स्ट क्यूसन जब चंदर्मा पर्थ्वी और सूरिय के बीच में आ जाता है तो उस समय किस परकार का ग्रहन होता है जब चंदर्मा आपके पर्थ्वी और सूरिय के बीच में आता है तो उस समय होता है आपके सूरिय ग्रहन option number B right होगा यहाँ पे next question कौन सा गर है आकार और दर्वेमान में लगबग पर्थवी के समान अभी अभी बताया था पर्थवी की जुड़ुआ बैन भी है बरस्पती सन्नी मंगल नहीं है शुकर होगा किसी भी option में नहीं है तो option D होगा इन में से कोई नहीं next पर्थवी को दो बराबर भागों में बांटने वाले कालपनिक रेखा का नाम के है पर्थवी को दो बराबर भागों में बांटे की भूमी को दो बराबर भागों में बांटे की तो वो मद्दे से होगी तो भूमद्दे रेखा ठीक है इसके अलावा इसे हमenario क्या कहते हैं इसके अलावा इसे हम विश्वत रेका भी कहते है तो भुमड़े रेका जिरो डिच्वत रेका जहां पर भी दिया गया आप्स toc就到बे होगा option B में भुमड़े option B इसका सही उत्तर होगा नेमन में किस गर्य के अधिक उप गर्य हैं वरतमान में कौन सा होगा वर्तमान में आपका होगा और बुद्ध के जश्ट बाद में ये हो गया आपका सुकर, और सुकर के जश्ट बाद में कौन सा हो गया, सुकर के जश्ट बाद में हो गया अपनी पर्त्वी, तिन नमबर पे पर्त्वी आ जाएगी, और पर्त्वी के जश्ट बाद में कौन सा हो जाएगा, पर्त्वी के जश्टबाद में ये हो गया, चार नमबर के जिसे लाल ग्रे कहते हैं, मंगल हो गया, और मंगल के जश्टबाद में कौन सा हो गया, मंगल के जश्टबाद में आपके सबसे बड़ा ग्रह बरस्पती हो गया, और मंगल ग्रह और बरस्पती के बीच में ही सुद अब पूछा क्या पर्त्वी के दोनों और, तो पर्त्वी के दोनों और कौन से होगे, इधर तो ये सुकर है, और आगे कौन सा मंगल होगे, तो सुकर और मंगल पाये जाते हैं, दोनों और, शुकर और सन्दी नहीं होगा, मंगल और बरस्पती नहीं होगा, बुद्ध और सुकर नहीं होगा, मंगल और सुकर राइट आंसर, ओप्सन नमबर D से होगा नेक्स्ट क्यूशन, मंगल गरे के कितने उपगरे, दो उपगरे, अब यह भी हम चर्चा कर चुके, डीमोस और फीबोस, और डीमोस आपका, सौर मंडल का सबसे छोटा उपगरे भी है, ओप्सन नमबर D राइट हो गए हैं, पर्त्री के प्राकर्तिक उपगरे कितने हैं, प आपका बुद्ध और शुकर के एक भी उपगरे नहीं है, जान रखना, हमारे सौर मंडल में सबसे बड़ा गरे कौन सा, सबसे बड़ा गरे तो आप सभी जानते हो बरस्पति है, ओप्सन नमबर A राइट होगा, सौर मंडल का चितर रेखती ही पता लग जाएगा इसका त होता तो बर्मांड का के अंदर आकास गंगा ओप्सन नमबर A राइट हो गए यहां पर सूर्य के निखट वर्ति ग्रहों में परत्वी का इस्तान अभी अभी हम चर्चा कर चुके है, सबसे निखट बुद्ध पढ़ चुके हैं, सबसे अधिक चम्किला गरे सुकर है, यह अभी पढ़ चुके है, इवनिंग इस्टार और मॉर्निंग इस्टार भी कहा जाता, अर्तार बोर का तारा और सांज का तारा, इसके अलावा आगे क्या दिया गया है, सूर्य के सबसे नजदी ग्रह मंगल तो नहीं हो सबता ना, यह तो आपको पता, सबसे अधिक चंद्र माओं वाला ग्रह सनी है, इस परसन के अकोर्डिंग जब यह बना था, उस समय के अकोर्डिंग यह सही है, परन्तु वर्तमान में तो यह भी गलत होता है, परन्तु अभी कुछ ही दिनों पहले बरस्पती पर उपगरों की खोज़ुई है, और बरस्पती सबसे ज़्यादा उपगरों वाला बना है, तो उपगरों नमबर डी राइट होगा इसके अकोर्डिंग आपके, और यह उपगरों वाले कोई कनफरम नहीं है, कभी सनी के ज़्यादा बटताते हैं, कभी आपके बरस्पती के ज़्यादा बताते हैं, जब भी वेगयनिक आते हैं, तो किसी न नजदिक होती है, आपकी 4 जनवरी को, ओप्शन नमबर C राइट होगा, 21 उनको बड़ा दिन, 22 मार्च नहीं होगा, 22 दिसंबर को छोटा दिन होता है, ठीक है, इवनिंग इस्टार और बोर कातारा, सुकर को कहते हैं, यह एम पड़ चुके हैं, छाया पत क्या है, अच्छ नमबर D राइट होगा, यहां पर, पर्त्वी का जुडवां गरह किसे कहा जाता है, पर्त्वी की जुडवां बैन हम पड़ चुके हैं, जो आकार और दर्यमान में समान होगी, कौन सी होगी, शुकर होगी, ओप्शन नमबर C राइट होगा, यहां पर, सबसे ज्यादा क्य आपके सुकर से ही बनते हैं, निम्न गरायव चंद्रमाओं के संक्या का कौन सा यूग में सुमेलित नहीं है, वैसे देखे तो ऑप्शन नमबर D इसका सही उतर होगा, बुद्ध पर एक भी चंद्रमान नहीं है, ठीक है, इसके अलवा बरस्पतिम में अब बढ़ गई है, उस समय जब ये बनाता तब 79 थे है, अब 92 है, सन्नी के 82 होगे है, मंगल के 2 होगे, डिमोस और फीबोस, नेक्ट, सूर्य से दर्ती तक परकास के पहुंचने में लग बग कितना समय लगता है, लग भग लग भग 8 मिनट लगते है, ओप्शन नमबर C राइट होगा यहापे किस गरह पर सबसे लंबा दिन होता है, सबसे लंबा दिन किस गरह पर होता है, मंगल, बुध, ब्रस्पती और सुकर, तो सुकर गरह पर सबसे लंबा दिन होता है, ओप्शन नमबर D राइट होगा, मैंने बोला ता सबसे ज़्यादा क्यूशन आपके सुकर गरह से बनते है बुमध्य रेका कितने आकसांस से ओकर गुजरती यह हम जर्था कर चुके 0 डिग्री आकसांस 20 रेका जिसे बोलते है option number A right होगा यहाँ पर्त्वी अपनी दूरी पर कितने अंस तक जुकी हुई होती है पर्त्वी अपनी दूरी पर साड़े 23 डिग्री तक जुकी होती option A right होगा इसके अलवा 25 डिग्री तक कौन जुका हुआ होता 25 डिग्री तक आपके मंगल गरे जुका हुआ है next question अंतराश्ट्री तिथी रेका या दिनाक रेका जिसे हम कहते है साड़ान रूप से कैसे व्यक्त की जाती है तो अंतराश्ट्री दिनाक रेका आपके 180 डिग्री देशांतर है option B right होगा यहाँ पर next question दुरुवे पर बड़े से बड़ा दिन किस अवदी का होता है तो सबसे बड़े से बड़ा दिन आपके 6 महीने का होता दुरुवे पर option number D right होगा और 6 महीने के ही बड़ी से बड़ी रात होती है next question आपको सुमेलिट करना है बताना करक रेका करक रेका आपके ये भूमद्दे रेका होगी यहाँ पर एक रेका जिसे हम कह सकते है कौन सी रेका कह सकते है साथे 23 डिगरी उत्री आक्सांस जिसे हम कहते है करक रेका और उसके ज़स्ट उपर होती ही एक साथे 26 डिगरी उत्री आक्सांस जिसे हम क्या कहते है जिसे हम कहते है आरक्टिक वर्थ और इधर हो जाएगी शाड़े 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 शाड अब दियागे Arctic वर्थ 666 डिगरी उत्री आक्सांस और Antarctic वर्थ 666 डिगरी दक्षिन आक्सांस तो 1, 4, 3, 2 और लाश्म में विश्व अत्रेखा आप बता चुके आपको 0 डिगरी आक्सांस हो जाएगे 5 1, 4, 3, 2, 5 और लाश्म में दियागे और अप्सन बी इसका सही उत्र होगा नाक्स्ट क्यूशन रितू परिवर्थन पर्त्वी की किस गती के कारण होते हैं तो रितू परिवर्तन परत्वी की वार्षी गती के कारण होता है उप्शन बी में वार्षी गती है उप्शन बी इसका सही उतर होगा बुमी की कितने परतिशत जगह पानी से डखी होती है तो बुमी की कितने परतिशत जगह पर पानी है पर तुके वायू मंडल का सरवादिक गनत्व कहां पर होता है सबसे ज्यादा गनत्व आपके ट्रोपो इस्पियर अर्था सोब मंडल में होता ओप्शन नंबर ए राइट हो गाई यहां पे सुर्य से आने वाले प्राभेंग ने हरी हानिकर किर्णों को रोखने वाले परत को क्या कहते है ह। उजून परतिया ओजून Art Pire कहते है जिसका परती क्या होता होता है सुनामी नाम किसे संबंधित है सुनामी आपके समुध्री बुखकंप से संबंदित है उप्छन नंबर ए राइट होगा तो यह थे बोगोल से संबंधित सामाने तथ अब हम खुछ बारत यह बोगोल बारत के कुछ इस्तान हो कुछ विशयष की चर्चा करने वाले हैं तो सबसे पहले दिया गया स्रिलंका बारत से कौन सी दिशा में है अच्छा क्यूं सन आप सभी को पता जिसने बारत का मानसीतर देखा उसे पता है क्यों पता है क्यों कि स्रिलंका है इतने असा अपने देश का मानसीतर घरीते है तो स्रिलंका का मानसीतर मुक्त में साथ आता ह ठिकледाय तो भारत के कौन सी दिखाए देता है इस आप से नमबर डी राइट हो गए हैं करंकरेका किसराज्य से गुज़रता है करंकरेका भारत के आँठ राज्यों से गुज़रती है सबसे पहले आपके गुजराथ से गुज़रते है जारखंड के बाद में आ जाएगा आपका पस्चिम बंगाल फिर तिरपूर आ जाएगा और फिर मिजोरम आ जाएगा इस परकारिया आठ राज्यों से गुजरती हैं तो यहां पे कौन सा हो जाएगा उत्तर परदेश से नहीं गुजरेगे अरियाना से नहीं हिमाचल परदे सिर्यनगर को लेस से जोडने वाला दर्रा आपके जोजिला दर्रा ऑपशन नमबर एimas Locker आगे नाथुला दर्रा से सम्मधित क्यूशन भी आएगा कनपरम आएगा मोस्ट इंपोर्टेंट दर्राई येलो नाथुला एकिस्तान है ला का मतलब होता है दर्रा ठीक है तो नाथुला एकिस्तान है जहां 44 वर्षों के बाद भारत चीन शिमा व्यापार फिर से शुरू क किया गया है वह किस बारतिय शिमा परिस्ता ताथ सु इस्क्रि किम में है ओप्षन नंबर एट होगए याँ पर नुक्व необходимо किस नदि पर है त् सतलोज कावेरी खागेरती या करश्णा तो टेभध आपके भागेरति नदी परिस्तात तर है इराकूंड बांद महानदी परि सागर जलाश से किस नदी पर है तो यह रीहंद नदी पर है option B में रीहंद है option B इसका सही उत्तर होगा next question अमरकंटक्ट से किस नदी का उदगम होता है सोन, महानदी, गोदावरी या नर्मदा तो अमरकंटक्ट से नर्मदा नदी का उदगम होता है लूनी नदी को कहा जाता है सीधा सा उप्सन नंबर B राइट होगा और लूनी नदी का उद्गम कहां से होता है लूनी नदी का उद्गम आपके राजस्तान के अजमेर के नाग पाहड से होता है और जहां से इसका उद्गम होता है वहां से इसका नाम क्या है उसका नाम है सा सागर्मती वैसे साबर्मती नदी उद्गम से होता प्रन्तु वो हो अध्यपूर की पार्डियों से होता है और तक पानी मीटा है और उसके बाद में उसका पानी क्या हो जाता खारा हो जाता इसलिए लूनी नदी को आधिह खारी और आधिह भी काहा जाता है ividades नेक्स्ट सरदार सरोर प्रियोजना किस नदी पर यह हम चर्चा कर चुके नर्मदा नदी पर है ऑप्शन नंबर भी राइट होगा नेमन में से कौन सा परवत नर्मदा और तापती नदी के बीच में बैरता है तो कौन सा परवत सरंकला हो जाएगी नर्मदा और तापती के बीच में सत्थपुड़ा परवत सरंकला हो जाएगी Option C में सथपुड़ा तो Option C इसका सही उत्तर हो जाएगा कावेरी नदी किन दो राजियों के बीच में हैं कावेरी जल्विवाद भी होता है इनके मद्दे किन दो राजियों के बीच में करनाटक और तमिल नाड़ो के बीच में Option No. B राइट होगा बीचा विचाद या बीचा सोक किसे का जाता कोशी नदी को का जाता Option No. C राइट होगा पूर्वशे पस्चिम की और बैने वाली नदी कौन सी है पूर्वशे पस्चिम की और मतलब इदर से आएगी और इदर अरब सागर की और गिरेगी तो पूर्वशे पस्चिम की और बैने वाली नदी सीदा सा है अरब सागर में ही गिरने वाली है तो अरब सागर में इन में से कौन सी गिरेगी अरब सागर में इन में से नर्मता नदी गिरेगी Option B राइट होगा गोदावरी, कावेरी ये तो आपकी बंगाल की खड़ी में गिरेगी तो ये पस्चिम से पूर्वकी और जाएगी नेक्ष्ट तिर तिस्तल रिशी केस किस नदी के किनारी इस्तत है यमुना, यमुना नदी के किनारे इंपोर्टेंट तीन सहर है जिसके आपको ट्रिक बताएगे, ये क्या ट्रिक बताएगे आदिम, आदिम का मतलब क्या हो जाएगा आदिम, आदिम से हो जाएगा आगरा, दिल्ली, मतुरा तिनो सहर यमुना नदी के किनारे इस्तत है इसके अलवा कानपूर, पठना, रिशी केस आदिम, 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 आद पर सिद काजी रंगार नेशनल पार्क, नंदा देवी नेशनल पार्क, मानस नेशनल पार्क ये जिमकार बेड़, तो काजी रंगार राष्ट्रे उद्यान होगा, और ये किस राज़े में हैं? असम में है, ओप्शन A राइट होगा मानस अब्यार रहने भी कहां पर इस्तत है, मानस भी आपके असम में हैं, इसका भी ओप्शन A राइट होगा केवलादेव राष्ट्रे पार्क किस राजे में इस्तत है राजस्तान के भरतपूर में इस्तत है केवलादेव राष्ट्रे पार्क राजस्तान ओप्शन डी में दियागे ओप्शन डी इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट क्यों दियागे है जिमकार बेट कौन से हैं ठीक है तो इसका पहले राष्ट्रिव जानता उसके बाद में इसका किया जिमकार बेट और वरतमान में इसे और चेंज करके राम गंगा राष्ट्रिव जान कर दिया ठीक है तो यह आपके उत्राखंड में ऑप्सन नंबर डी राइट होगा यहां सुर् Maori राइट होगा D में जारखन दिया गया ना सिर्वयंकटेस वर स्वामी वन्य जीव अभ्यारेने किस राज्य में इस्थ्थ्थ्थ lleg यह आपके यह लिए परृण थ्थ्थ्थ जारखंड में इस्तत है A.C.I. जंगली गद्य कहाँ पर पाय जाते हैं तो A.C.I. जंगली गद्य आपके गुजरात के कच के रण में पाय जाते हैं Option C राइट होगा गिरवन भी कहाँ पर है गिरवन भी गुजरात में है Option B राइट होगा Next question सलीम अली राष्ट्री उद्यान कहाँ इस्तत है यदि पूचा जाए सलीम अली की कारिय इस्तली कौन सी है तो वो केवला देव राष्ट्री उद्यान जो आपका बरतपुर राजस्तान में वो होगा परन्तु सलीम अली राष्ट्री उद्यान कहाँ पर है को शब्से बड़ा कोफी ऊत्पआधक राजे कौना में ब्राजीव होगा और बारत वर्या और करम और और यहां पर गना होता है वहां पर भी चीनी होता है इसले चीनी का खटोरा भी बोल सकते हैं इसे उत्र प्रदेश होगा option number a, right होगा यहाँ पर चाय मुख्य तो कह पर पाए जाती है पाधी डलानों में पाए जाती है यह हम चर्चा कर चुक्त है चाय की खोज गहां पर हुई थी, चाय की खोज आपको बताया गया भी है, एक बार चीन की यांग्टी सी क्यांग गाटी में हुई थी, कपास की खेती के लिए सबसे अच्छी मीटी कौन सी है, काली मीटी है, वैसे सबसे अच्छी मीटी की बात करें तो वो जलोड मर्दा बारत में कौन से अन की सबसे अधिक पेदावार है, सबसे अधिक पेदावार आपके चावल की होगी ग्याउ मत कर देना, option A right होगा, B गलत होगा Next, कपास की खेती के लिए कौन से मीटी यह दो, फिर से repeat होगी है, काली मीटी है काजू का सबसे बड़ा उत्पादक राज यह कौन सा होगा, काजू का सबसे बड़ा उत्पादक केरल होगा, option A right होगा Next, किस पसल की बुआई तथा कटाई के बीच सरवादिक अंतराल पाया जाता है, यह करांतियों से समझ दीते है, गुलाबी करांती का समझ किस से है, जिंगा उत्पादन से है, यह आप सभी जानते हो निली करांती मचली उत्पादन से, option A right होगा, गौल करांती आलू उत्पादन से, option B right होगा सबसे बड़ी मानव निर्मिक जील कोण सी है? तो सबसे बड़ी मानव निर्मिक जील आपके गौविन्द सागर है, option D right होगा यहाँपे चिल का जील किस राज़े में? ओडिसा में है जो कि खारे पानी की सबसे बड़ी जील है बारत की डल जील कहां पे है? डल जील आपके जमुकस्मीर में डल जील वुलर जील इसके अलाव आपके बेरी नाग, शेस नाग, नागिन जील ये सभी कहां पर है ये जम्यू कस्मीर में और जिन जिलों के आगे ताल सब जुड़ा हुआ है वो किस में होगी उत्राखंड में देव ताल, खुर्पा ताल, माला ताल, राक्षस ताल ये सभी उत्राखंड में हैं बारत की सबसे बड़ी खारे पानी की जील कौन सी होगी चिलका होगी अभी अभी हमचर्चा कर चुके हैं बारत विश्वव में किसका सबसे बड़ा निर्यातक है? विश्वव में सबसे बड़ा निर्यातक अबरक्त का है option number D right होगा यहाँ पे बारत में सोन्य की खान किस राज़े में है कैजी आप सबने देखियोगे कॉलार गॉल्ड फिल्ड आपके करनाटक में ओप्सन नंबर B राइट होगा यहां पे टंगस्टन दातू कहां पाई जाती है टंगस्टन दातू आपके सबसे ज़्यादा राजस्थान में पाई जाती है और राजस्थान में भी काँ पर पाई जाती है वो हमारे जीले नागोर में पाई जाती है ठीक नागोर के डेगाना भाकरी छेतर में पाई जाती है ओप्सन C राइट होगा यहां पे नेक्स्ट क्यूशन बारत में हीरे की सिस्तान पर पाये जाते हैं तो हीरे कहां पर पाये जाएंगे पन्ना और पन्ना कहां पर है MP में ओप्सन नंबर बी राइट होगा यहां पर तो यह थे बारत के भुगोल से सम्मदित कुछ most important fact अब हम बात करने वाले विष्व के भुगोल की तो विष्व का भुगोल दिया गया और सबसे पहला क्यूसन दिया गया कोन सा सागर और न्यूजीलेंड को अलग करता है अरब सागर तो नहीं करे गया यह थो आप सभी को बता है तो तस्मान सागर इसका राइट आंसर होगा option नंबर बी राइट हो गए यहां पर दक्षिन दुर्व के आसपास के इलाकों को क्या कहा जाता है अप्षन सी राइट होगा साहरा मरुस्तल अपरिका के किस बाग में विश्व का सबसे बड़ा मरुस्तल और एशिया के सबसे बड़े मरुस्तल की बात करें तो वह कौन सा क्या हो गया पर संत अंडा हो गया तो पर नामा नहर आपके परसंत सागर और अंद्र सागर जिशन माधिसर हम एट्लांटिक मासागर परसंत मासागर के रखा और खो स्टी प्रभाय मध रेखन कों सा देश है एसा मादीप जिससे आपकी भूमत दे रेखा मकर रेखा और करक रेखा तीनों रेखा हैं गुजरती वो कौन सा मादीप है उस मादीप की बात करें तो वो अफरीका मादीप है और वह देस्टी से भूमद्य रेखा और मकर रेखा गुजती है वो ब्राजील है ओप्शन भी राइट हो गई यहां पर नेक्स्ट क्यूशन दुनिया का सबसे बड़ा रेखिस्तान यह हम चर्चा कर चुके है थार का रेखिस्तान तो बार्थ का सबसे बड़ा गौबी एसिया का सबसे बड़ा और दुनिया का सबसे बड़ा सहारा जो उत्री अफ्रिका में पाये जाता है स्वेज नेर किन दो सागरों को जोड़ती है लाव सागर और भुमद्य सागर ओप्शन ए में है ओप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा नेमन में एक कौन सी विश्व के सबसे बड़ी जील है विश्व की सबसे बड़ी जील कौन सी है कैस्पियन सागर है ओप्शन नंबर बी राइट हो गई आपे नेक्स्ट क्यूशन एसिया में सबसे विशाल मरूभूमी कौन सी होगी गोबी की मरूभुमी ऑप्शन नंबर C राइट होगा बुमद्य रेखा के समानतर कौन सी रेखा यह बुमद्य रेखा और इस तरफ चलने वाली इन रेखाओं को क्या कहते है उपर और नीचे दोनों तरफ इन्हें आपसांस रेखाई कहते है अप्शन नंबर B राइट हो गए यहां पर सबसे छोटा देश जंसंक्या में चाहे जंसंक्या की बात करे चाहे छेतरफल की बात करे सबसे छोटा तो कौन सा होगा वेटिकन सीटी यह देश नहीं है एक इतना सा महल है जिसमें एक हजार लोग आ सके एक्चली क्या है इसमें जो इटली का धरमगुरु पॉप है वो यहां पर बेठता है और इसलिए इसे पॉप का सहर भी कहा जाता है और अपने धरमगुरु को उच्छा दर्जा दिलवाने के लिए इसे देश कोशित करवाया गया है नेक्स्ट क्यूशन सबचे अधिक रबड किस देश में उत्पन होता है तो सबचे अधिक रबड किस देश में उत्पन होता है थाइलेंड में होता है इसके अलाव थाइलेंड को क्या कहा जाता है सवेत हातियों का देश कहा जाता है तो हातियों का देश की से कहा जाता है, हातियों का देश लाहोस को कहा जाता है विश्व का सबसे बड़ा माधिव कौन सा है, यह अपना माधिव पर एशिया ओप्सन नमबर सी राइट हो गई यहां पर ब्राजील किस्पदार्थ का सबसे बड़ा निर्यात गदो ब्राजील किस्पदार्थ का होगा यह हम चर्चा कर चुके है कौफी का है और बारत में कौन है करनाटक है हवाई दीप निम्न में इसे किस देश का बाग है तो हवाई दीप अमेरिका का बाग है ओप्सन C राइट हो गई है आपि सवाना क्या है ऑस्ट्रेलिया में सितोषन गास का मेदान दुरुए चेत्रों में बलुई मीटी चीन में जलो डुपचाव मीटी या अपरिका में उस्टन कटिबंदिय घास का मेदान तो सवाना आपके अपरिका में उस्टन कटिबंदिय घास के मेदान है विश्व का सबसे उंचा जलब परपात किस देश में है तो विश्व का सबसे उंचा जलब परपात आपके वेनिज्वेला में है option number B right होगा यहाँ पे संसार का सबसे बड़ा दीब Greenland है जो किसका अभिनंग है Denmark का अभिनंग है option C right होगा Asia का सबसे बड़ा दीब कौन सा होगा Borneo होगा option C right होगा सबसे अधिक इलाइस्तान मासिन राम है जो किस राजे में है Megale में है बारत में है option number B right होगा यहाँ पे अधिक तम फसल उत्पादन के रूप में कौन सा युग में गलत है सावल सबसे ज्यादा चेन में होते है तो बारत में केशी होगी यही गलत हो जाएगा option C right तंबाकु अमेरिका में और कौफी ब्राजिल में तंबाकु की खेती बारत में कौन लेकर आए यह आपको बता चुके पितले वीडियो में जब हम इस्ट्री की बात कर रहे थे तो पूर्तगाली बारत में लेकर आए थे प्याट्रोलियम पदारतों का सबसे अर्दिक उत्पादक देश कौन सा होगा आप सभी जानते हो सवदी अरब है option B right होगा यहाँ पे next question विश्वा की नदियों किनारे बसे नगर में कौन सा यूगम गलत है तो बगदा टिग्रिस नदिये किनारे बसा है इराग की राजदानी बोन राइन नदी के काहिरा नील नदी के और बोन राइन नदी बिलकुल सही है काहिरा नील नदी लाहोर सिंद के किनारे नहीं है option डी राइट होगा लाओर किस नदी के किनारे बसा हुआ है यह इस परसन का उतर आपको कमेंट बोक्स में कमेंट करके देना होगा नेक्स्ट उद्योग और उनसे जुड़े सैरों में कौन सा युगम गलत है तो कौन सा गलत होगा बाकू अजर्वेगा जान पेट्रोलियम का होलिवूड अमेरिका में फिल्म लेट्स इंग्लेंड सूतीवस्थर या मियामी अमेरिका मनोरजल तो बाकि सब्साइए यह इंग्लेंड का लेट्स नहीं होगा यह होगा आपका मैंचेस्टर ठीक है मैंचेस्टर सूतीवस्थर उद्ध्यो के लिए परसीद्ध ऑप्सन सी राइट हो जाएगा यह अलग व्यवस्ता के बारे में तो सहमिदान के लिए आपका परसन आने वाले हैं, यह आ भी गई है आपकी स्क्रीन पर, पैला परसन भारत के अट्वर्णी जनरल की न्यूक्ति कौन करता है, तो न्यूक्ति कौन करेगा, न्यूक्ति आपका राश्टर पती करेगा, ओप्शन नंब लोगसबा सहमिदान का एक निमन सदन है, स्वरी, संसद का एक निमन सदन है, जबकि राज्य सबा आपके संसद का उच्छ सदन है, राज्य सबा कभी भंग नहीं हो सकता, लोगसबा को भंग किया जा सकता है, राज्य सबा के सदश्यों का कारियकाल कितना होता, छे वर्स हो कोन होता है यह आपका भारत का राष्टर पती होता है यह भी आप जानते हों राजे सभा के सर्दश्यों का कारे काल 6 साल होता है यह भी हम चर्चा कर चुके ऑप्शन डी राइट होगा वोट देने के लिए नियुनतम उमर क्या होती पहले यह कितनी थी 21 वर्ष थी परंतु आपके कौन से समीदान संसोदन के अकोर्डिंग 61 समीदान संसोदन के अकोर्डिंग यह आपकी घठा कर राजी उगांदी के काल में 18 वर्ष कर दी गई ओप्शन नमबर ए राइट होगा यह आपके बारत का पर्थम नागरिक कौन होता है बारत का पर्थम नागरिक राष्टरपती होता है और भारत की जनगरना आपके राष्टरपती से ही सुरू होती है नई राजनितिक पार्टियों को मानेता कौन देता है तो नई राजनितिक पार्टियों को मानेता राष्ट्रपति नहीं देता है चुनाव आयुक्त देता है सुप्रीम कोर्ट ने एक बैठक कायुजित की थी और उसमें ये फेसला लिया गया था कि अब राश्टरपती केवल परदान मंत्री की सलापर नहीं लेगा राश्टरपती एक समीती की सलापर लेगा और उस समीती में कौन-कौन होगे एक तो परदान मंत्री होगा एक आपके विपक्स का नेता होगा और इसके अलावा आपके एक सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टीस होगा ये तीन व्यक्तियों की एक समीती होगी और ये राश्टरपती को सलापर देगी कि किसे चुनावाई उक न्यूक्त करना है ये अभी थोड़े दिन पहले संसोदन हुआ है न्यक्ष्ट बारत के उपराश्टरपती चुने जाते हैं किसके द्वारा चुने जाते हैं तो बारत के उपराश्टरपती आपके राज्यसभा के सदश्य और लोकसभा के सदश्य दोनों वोट देती है इसके लिए बारत का पर्थम व्यक्ति कौन हो जाएगा बारत का राष्टपती होगा योजना आयोक की स्थापना कब की गई थी योजना आयोक की स्थापना 1950 में की गई थी परंत वर्थमान में ये योजना आयोक नहीं हुआ है एक जनवरी 2015 के बाद में ये क्या बन गया ये बन गया नीती आयोक और इसका पदेन सभापती कौन होता है निती आयो का पदेन सभापती आपके परदान मंत्री होता है और इसका उपादेक्स कौन है इसका उपादेक्स वर्तमान में है सूमन के बेरी समिधान के प्रारूप समीती के एद्देक्स कोन है प्रारूप समीती के एद्देक्स आपके डॉक्टर भीमराव अमबेड करें और समिधान सभा के आपके ऐस्ता एद्देक्स किसे बनाया गए थे पर्थम बेठक के सचिदाधन सिर्ना को बनाया गए थे और दूसरी बेठक में इस्ता यद्यक्ष डॉक्टर राजंदर परसाद को बनाया गिया था नेक्स्ट सुप्रीम कोर्ड के न्यायदीसों की नियुक्ति कोन करता है उप्राष्ट्रपती बनने के लिए नियुन्तम आयूप सिमा कितनी राश्ट्रपती, उपराश्ट्रपती और राज्येपाल इन तिनों के लिए कितनी तैकीगे, 35 वर्ष तैकीगे लोगसभा का सदस्य, विदानसभा का सदस्य, परदानमंत्री, मुख्यमंत्री इन सभी के लिए 25 वर्ष है परन्तु राजे सभा का सदश्य बनने के लिए 30 वर्स की उमर अतिया उसे कर राजे सभा के उपादेक्स का तुनाव कौन करता राजे सभा के अदेक्स जो आपके उपराश्टर पती होता उनका तो लोक सभा और राजे सभा मिलकर करती है परंतु उपादेक्स का चुनाव के ओल राजे सबाब खुद करती option number D right होगा यहाँ पर सर्वस नयाले में जजों की आयू सीमा कितनी है जजों की अधिक्तम आयू सीमा आपके 65 वर्स है option number A right होगा यहाँ पर next question next दिया गिया बारतिय समिदान के अनुसार विद्ययस निती कोन से अनुछियद में है तो निती-निटी सांग्तस के अंतरकत आती है और यह अनुछियद accounts में अनुछियद 52, 53 और 54 तिनो ही राश्ट्रपति से सम्ञद दिते है 52 में राश्ट्रपति का पत दिया गिया है 53 पन में लिखा गिया है कि संग की कारेपाली का सक्ति किस में नीत होती है राश्टरपती में होती है मैलाओं के लिए नेमन में से किस में इस्तान आरक्षित है तो मैलाओं के लिए इस्तान आपके लोकसबा राजे सबा में नहीं है पंचायती राज में इस्तान आरक्षित है तो जोडने की जहां पर भी बात आए तो 42 वा समीदान संसोदन 1936 की बात आएगी जिसे लगू समीदान भी कहा जाता है 42 वा समीदान संसोदन 1946 में आपके दरम निर्प्यक्स और या आपके समाजवादी सब जोड़े गिये हैं Next question राष्ट्रपती राजे सभा में कितने सदस्य मनोनित कर सकता है 12 सदस्य मनोनित कर सकता ओप्सन नमबर भी राइट होगा लोग सभा में पहले 2 कर सकता था एंगलो इंडियन सदस्यों को परंतु वर्तमान में ये हटा दिये गये है नियुक्स्ट भारत में लड़की लड़के की करम सा आयू कितनी होगी शादी के लिए तो सादी के लिए लड़की अठारा वर्ष की होनी चाहिए और लड़का इकिस वर्ष का होना चाहिए 18 इकिस ऌप्शन बी राइट हो गए यहाँ पे नेक्स्ट बारती समिदान के किस अनुचियत के अंतरगत किसी राजय में राष्ट्र पति शासन लागू किया जा सकता है अनुचियत 352, 356 और 306 यह आपको ध्यान होने चाहिए राष्ट्र पति शासन तो 356 इसका राइट आंसर होगा ओप्शन नंबर C राइट हो गई आपड़े नेक्स्ट क्यूशन बारत में योजना आयो को बंकर यलो क्यूशन आगए समिदान कब लागू हुआ था समिदान लागू हुआ था आपके 26 जनवरी 1950 को option number B right हो गई यहाँ पे समिदान यदि पूछा था अंगी करत कब हुआ तो यह आपके अंगी करत हुआ था 26 नौंबर 1950 को next राजे सभा को कौन बंग कर सकता राजे सभा को बंग कर सकता यह फिर से आ गया sorry पहले आपके विदान सभा का पूछा था अब यह पूछा राजे सभा को कोई भी बंग नहीं कर सकता राजे सभा यह किस्ता ही सदन है जबकि लोकसभा को बंग किया जा सकता राष्ट्रपति दुवारा तो कोई नहीं option number D right हो गई याँ पे परदान मंतरी का चुनाव होता है परदान मंतरी का चुनाव किसके दुवारा होता है लोकसभा के सदश्यों दुवारा लोकसभा में बहुमत लल का नेता परदान मंतरी बनता है संसद के दो सत्रों के बीच में कितना अंतराल हो सकता है अधिक्तम 6 मा का अंतराल होता option number A right हो गई याँ पे सुन्यकाल के यउद्धी कितनी हो जाएगी सुन्यकाल के यउद्धी भी आपके एक गंटे होती है और परसनकाल के यउद्धी भी कितनी होती है परसनकाल के यउद्धी भी एक गंटे की होती है next दिया गया कि लोकसभा को कौन 5 वर्ष के यउद्धी पूरा होने से पहले ही बंग कर सकता यह हम चर्चा कर चुके राष्ट्र प्रति कर सकता परदान मंत्री के अनुबोदन या सलापर समिदान की कौन सी अनुचुची राज के बासाओं से संबन दिती तो समिदान की कौन सी अनुचुची बासाओं से संबन दिता प्रदान मंत्री होता, option c right होगा यहाँ पर, राज्य सभा का सदस्य बनने के लिए नियूंतम आयू, आयू से समझे चर्चा कर चुके, 30 वर्स होती है, लोग सभा के लिए 25 वर्स होती है, राश्ट्र पती, उपराश्ट्र पती और राज्य पाल के लिए 25 वर्स होती है, option a right होगा यहाँ भी, भारती राश्ट्र पती की अधिक्तम आयू कितनी हो सकती, राश्ट्र पती के अधिक्तम आयू सिमा कोई निर्धारित नहीं की गई, option number d right होगा, इन में से कोई नहीं, नियक्ष्ट दिया गया बात में राश्ट्र पती का सुनाव कौन करता है, तो राश्ट्र पती का सुनाव आपके लोग सभा के निर्वाची सदस्य, विदान सभा के निर्वाची सदस्य, इसके अलवा, आपके राज्य सभा के निर्वाची सदस्य, इसके अलवा, आपके के बास की गयी है क्या क्या लिखा फैकर ए बिलकुल दिल्वाता है राश्ट्रपति यदित त्याग पतर देना चाहे तो उप्र идет के पांस बेशता राश्टरपति के पत कि नियुंतम आयू प्एन्थ वर्स है यह भी सही है डियाग पतर उपर फ्र उप्राष्ट्रपती अपना था प्त IdeORE IT, राष्ट्रपती के पास टाएक को बेज Assault और महावियोग परकिरिया का उलेक अनुछेद 61 में किया गया है नियमन में से किस एक को छोड़कर राष्ट्रपती सभी को अपने पदसी अटा सकता है बाग के मान्यायवादी को अटा सकता बिलकुल अटा सकता राजेपाल को अटा सकता है उपराष्ट्रपती को नहीं अटा सकता है जिस परकार राष्ट्रपती को सांसद अटाती है उसी परकार उपराष्ट्रपती को भी कौन अटाएगी सांसद ये अटाएगी उप्सन सी राइट होगा उस न्यायले के परतिवेदन पर राजे के लोग सेवायों के अध्यक्स को भी अटा सकती है सांसत के दोनों सतनों के सहिंगते दिवेशन को कौन बुलाता जॉइंट सिटिंग कौन बुलाएगा जॉइंट सिटिंग आपके राष्टर पती बुलाएगा और किस अनुचयद के अकॉर्डिंग अनुचयद 108 के अनुसार बुलाता है मौलिक अधिकार अब कितने जब लागू हुआ था उससे में मौलिक अधिकार थे साथ परंत वर्तमान में कितने हैं 6 हैं किसे अटा दिया गया संपती के अधिकार को अटा दिया गया है एक उसी नयायले से दूसरे में किसी नयायदिस के इस्तानांतरिम के लिए कौन प्रादी करते हैं राश्टर पती बारत के मुखे नयायदिस सरोस नयायले के नयायदिसों का एक अधिसासी मंडिल या वीद मंतरी तो कौन होगे इसका राइट आंसर कोन सा होगा option number A right होने वाला है राश्ट्रपती ही एक से दूसरे में transfer कर सकता है next question राज्यपाल अपने पद पर कब तक रह सकता है वेशे देखे तो सामाने रूप से राज्यपाल का कारेकाल पांच वर्सों का होता है परन्तु ये राश्ट्रपती के परसाद परियंत रहता है परदान मंत्री मुखे न्याजदिस या वरिष्टम मंडल तो कौन समालेगा आपका option C right होगा मुखे न्याजदिस सुप्रेम कोर्ट का मुखे न्याजदिस राश्ट्रपती का पद समालेगा एसी इस्तिती में जब राश्ट्रपती भी नहीं है और उप राश्ट्रपती भी नहीं है तो राजे सभा के सदस्यों के अधिक्तम अधिकरत संक्या को अतनी होती है राजे सभा के अधिक्तम सदस्यों की संक्या कितनी होती है 250 होती है और लोगसभा के सदस्यों की संक्या कितनी होती है 550 होती है पहले आपने 552 पड़ा होगा कहीं पर भी परन्तु जो दो एंगलो इंडियन थे उन्हें अटा दिया गिये है तो 550 रह गई है राजसभा के सदस्यों की वर्तमान संक्या कितनी है 245 है ओप्सन नंबर ए राइट होगा लोगसभा के सदस्यों की अधिक्तम संक्या 550 ओप्सन C राइट हो जाएगा निर्वाची सदस्यों की वर्तमान संक्या कितनी है लोगसभा में 543 है और लोगसभा के सदस्यों की संक्या कितनी अधिक्तम नहीं पुछा गया, पूछा गया सिधा पूछा गया लोकसबह की सदर्षयों की संक्या तो वर्तमान में पूछ थी तम संसर के लिए इस में इसका राइट अंसर होगा हुआ अधिक्तम पूछ्टा तो पान्सों पक्चास हो जाता है सांदार सांदार क्यूशन है तो पहला परसन है कि बारत का सबसे बड़ा राश्ट्रे करत बेंक कौन सा है तो सबसे बड़ा राश्ट्रे करत बेंक कौन सा होगा State Bank of India SBI होगा जिसे पहले Imperial Bank के नाम से भी जाना जाता था Next दिया गया कि आईकर या Income Tax कौन लगाएगा राजे सरकार नहीं लगा सकती है RBI भी नहीं लगा सकती है के अंदर सरकार Income Tax लगाती है बारतिय मुद्रा की छपाई किसके दौरा की जाती है बारतिय रिजर्व बेंक या RBI दौरा की जाती है Option C राइट होगा परंतु ज्यान रहे एक रुपए के नौट और शिकों की ड़लाई किसके द्वारा की जाती है या आपके वित मंत्राले द्वारा की जाती है हरित सूचकांग किसके द्वारा विक्सित किया गया तो हरित सूचकांग ग्रिन इंडेक्स आपके वर्ल्ड बैंक या विश्व बैंक द्वारा विक्सित किया गया ओक्षन C में विश्व बैंक है ओक्षन C इसका राइटा शुरूगा संसोदित मुल्य वर्धित कर का सम्मद किस्षे है तो संसोदित मुल्य वर्धित कर का सम्मद हो갈गा आपके भीकरी कर से option number a right होगा यहां पे निमन में से कौन सा appur text कर है आई कर आपके direct text, indirect नहीं होगा उपार चर्चा करने वाले हैं आपके बार्त की जनगरना से सम्मझे जो परसंद दिये गए हैं उन सभी की भी हम इसी पार्ट में चर्चा कर लेते हैं तो जनगरना का परसंद दिया गया है पहला कि बार्त का सहरवादिक आबादी वाले राज्ये की बात करें तो वह उत्तर प्रदे किसका है सब्सक्राइबन किस राजे में सब्सक्राइबन कर चुक् loaded शिक्किम में है बारत में किस राजे की उच्छतम साक्षर्टादर सबसे अच्छी साक्षर्टादर आपके केरल की ओप्शन नंबर बी राइट होगा यहां पे 2011 की जनगनना सर्वादिक जनगनतु अवाला प्रांत कौन सा बिया रही है अमतर्चा कर चुके है 2011 की जनगनना किसंदर में कौन सा सुमेलित नहीं कूर्ट जनसंग्या 121 करोड बिल्कुल सही है जनगना तो 382 व्यक्ति परतिवर किलोमेटर बिल्कुल सही साक्षर्टादर 14.04 भी सही है महीला साक्षर्टा 68 नहीं है ठीक है बारत की जनगनना से समधित कुछ महत्वपुण तक थे और आद हमने क्या क्या पड़ा आद हमने पड़ा बारत का वुगोल विश्वका वुगोल इसके अलाओ सामा ने जो वुगोल से इसके अलाव भारत के समीदान के बारे में भारत के अर्थ व्यवस्ता और जंगरना तो आज के लिए बस इतना ही कल हम नेक्ट पार्ड में भारत और विश्व के सामाने तथे और और बी जितने भी हम क्यूशन कर सकते हैं उतने क्यूशन करेंगे और उस परकार हम एक एक करके सबी परसन कंप्लीट कर लेंगे और इस परकार ये पुस्तक भी आपकी कंप्लीट हो जाएगी और उसके बाद भी अपना शेडूल कंटिनु रहने वाला है तो ये टी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब जरूर कर लीजिए और नोटिपिकेशन बेल को भी ओन कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पलपल के अपडेट आप तक समय पर पहुंच दिरे मेलते हैं नेक्ट पार्ट में तब तक के लिए जय हिन जय परत